तो बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Pankhudi, कक्षा तीन की पुस्तक है हिंदी की। तो इसमें आज हम लोग देखेंगे पाठ पंद्रह, जड़ और फूल। तो इसमें सबसे पहले हम पाठ को पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद हम इसके अभ्यास प्रश्न देखेंगे इसी वीडियो में। तो चलिए सबसे पहले हम इसका वाचन करते हैं। पाठ पंद्रह, जड़ और फूल। गुलमोहर का एक पेड़ था, जब उस पर लाल फूलों के गुच्छे लगते तो वह गुलदस्ता जैसा लगता। एक बार फूलों को शैतानी सूझी, उन्होंने पेड़ की जड़ को बदसूरत कहा, उसकी खूब हंसी उड़ाई, लेकिन जड़ चुप ही रही, कुछ भी ना बोली। बरसात आई, बादल जोर से गरजे, बिजली जोर से चमकी, फिर गुलमोहर पर आकाश से आग की लपट झपटी और बिजली गिरने से गुलमोहर झुलस गया, एकदम ठूंठ सा हो गया। बरसात बीती, जाड़ा गया और वसंत आया, फिर हुआ एक चमत्कार। उसी गुलमोहर के ठूंठ पर कोपलें आईं, शाखाओं पर नए पत्ते निकले और वह पेड़ फिर से हरा भरा हो गया। फिर कलियां बनी और कलियों से लाल लाल फूल। जड़ ने फूलों से पूछा, कहो भाई फूल तुम कैसे हो? नए खिले फूल समझते थे कि जड़ की सेवा और मेहनत से ही पेड़ फिर से पनपा है। फूलों ने अपना सिर आदर से झुकाया और कहा, हमने आपके ही कारण जीवन पाया है, आप सचमुच खूबसूरत हो। अब ये रही कहानी। अब इसके बाद हम आते हैं अभ्यास प्रश्न पे इसके। तो इसमें अभ्यास प्रश्न में पहला प्रश्न पहले लिखा है, उत्तर लिखो। तो पहला प्रश्न है कि का फूलों ने जड़ की हंसी क्यों उड़ाई? तो इसको हमने कॉपी पे लिख रखा है प्रश्न उत्तर, इसको हम कॉपी में देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, उत्तर लिखो, फूलों ने जड़ की हंसी क्यों उड़ाई? उत्तर है, फूलों ने जड़ की हंसी इसलिए उड़ाई क्योंकि फूल सुंदर थे और जड़ बदसूरत दिखती थी। अगला प्रश्न है, गुलमोहर पर बिजली कब गिरी? तो गुलमोहर पर बिजली बरसात में गिरी। अगला प्रश्न गा है, नए फूलों ने जड़ को खूबसूरत क्यों कहा? नए फूलों ने यह बात, नहीं, नए फूलों को यह बात समझ में आ गई थी कि जड़ के कारण ही दोबारा जीवन मिला है, इसलिए नए फूलों ने जड़ को खूबसूरत कहा। आगे है, नीचे दी गई सूची में कुछ चीज़ें आकाश की हैं और कुछ धरती की, इनकी अलग अलग सूची बनाओ। इंद्रधनुष, हाथी, फूल, तारे, बादल, नदी, चाँद। तो आकाश की चीज़ें हो गई इंद्रधनुष, तारे, चाँद और धरती की चीज़ें हैं हाथी, फूल, नदी। इसके बाद आता है विलोम शब्द लिखो। बदसूरत, आया, नया, सुख, सीधा, डर, ये शब्द हो गए। अब इनका विलोम शब्द हो जाएगा। बदसूरत का खूबसूरत विलोम, आया का विलोम गया, नया का विलोम पुराना, सुख का विलोम दुख और सीधा का विलोम उल्टा और डर का विलोम निडर। अब आगे प्रश्न संख्या चार है, तुमने बरसात में किसी तालाब को देखा होगा, गर्मी में इसी तालाब में क्या क्या अंतर आ जाता है, सोचो और बताओ। हाँ, उत्तर हो जाएगा हाँ, बरसात में तालाब लबालब पानी से भरा होता है, गर्मी में इसी तालाब में पानी सूख जाता है, तालाब की मछलियाँ मर जाती हैं और तालाब से धूल उड़ने लगती है। आगे है प्रश्न प्रश्न संख्या पाँच, बताओ विद्यालय आते समय रास्ते में तुम्हें, पहला प्रश्न है कि तुम्हें कौन कौन से पेड़ दिखाई देते हैं। तो जो भी पेड़ तुम्हें दिखाई देते हों उसको आपको लिखना है कॉपी पर। वैसे तो हमने कुछ पेड़ों के नाम दिए हैं। हमें विद्यालय जाते समय रास्ते में आम, नीम, पीपल, तुलसी, जामुन, बरगद, अशोक, यूकेलिप्टस आदि के पेड़ दिखाई देते हैं। अब इसमें अगला प्रश्न है कि कौन कौन से पशु पक्षी दिखाई देते हैं। तो रास्ते में हमें गाय, भैंस, बकरी, बैल, सांड, कौवा, गिलहरी, कुत्ता, कबूतर, बंदर, तोता, गौरैया आदि दिखाई देते हैं। जो भी जीव जंतु आपको मतलब पशु पक्षी दिखाई देते हैं उनको लिखना है। अब आता है कि यातायात के कौन कौन से साधन दिखाई देते हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा कि यातायात के साधन cycle, motorcycle, car, bus, scooty, e rickshaw, रेलगाड़ी आदि दिखाई देते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पाँच, तुम्हारे अनुसार कोई चीज़ खूबसूरत कब होती है? तो हमारे अनुसार कोई चीज़ खूबसूरत अपने गुणों के कारण होती है।
अब आगे आता है प्रश्न संख्या सात, हमें किसका सम्मान करना चाहिए और क्यों? तो हमें अपने माता पिता, गुरुजनों और तथा अपने से बड़ों का सम्मान करना चाहिए। इसके बाद आगे प्रश्न दिया गया है आठ, यानी अंतिम प्रश्न है, सही बात पर सही का निशान लगाओ। तो यहाँ पे है पेड़ वातावरण को शुद्ध करते हैं, हाँ, तो इसमें हाँ में निशान लगा देंगे। हरे पेड़ों को काटना चाहिए, नहीं, तो इसमें हम नहीं पे निशान लगा देंगे। यहाँ पर प्रश्नों का क्रम जो है ये प्रश्न संख्या हमारा पाँच दिया गया है, पाँच के बाद ये प्रश्न संख्या छः है, इसके बाद ये सात है, इसके बाद आठ है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।